स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ExAm Warriors में। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं ग्राम विकास अधिकारी प्री परीक्षा जो हुई थी उसके रिज़ल्ट के बारे में कि उसका रिज़ल्ट कब तक आएगा, क्या रहेगी कट ऑफ और कितने गुना विद्यार्थी पास किए जाएंगे और ये जो रिज़ल्ट आने में देरी हो रही है इसका मुख्य कारण क्या हो सकता है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दिसंबर के महीने में, जो दिसंबर 2021 का अंतिम समय था, तब वीडियो प्री परीक्षा हुई थी और अब मार्च का महीना चल रहा है और इसके रिज़ल्ट आने की पूरी संभावना है। वैसे अगर देखा जाए तो आने वाले दो से तीन दिनों में प्री रिज़ल्ट जारी हो सकता है और इसकी पूरी संभावना है कि प्री रिज़ल्ट आने वाले दो से तीन दिन में जारी होगा। वहीं अगर हम बात करें कि इतना समय क्यों लग रहा है, तो जैसा कि बोर्ड की ओर से जानकारी प्राप्त हुई है कि इसमें भी यानी कि वीडियो प्री परीक्षा में भी नॉर्मलाइजेशन किया जा सकता है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि चार शिफ्टों में इसकी परीक्षा हुई थी, जो वीडियो प्री परीक्षा थी ये चार शिफ्टों में हुई थी और इसी कारण से जो शिफ्टों में कुछ अंतर देखा गया था इसके लेवल में, जो चारों शिफ्ट के जो पेपर थे उनके लेवल में कुछ अंतर था, इसके आधार पर नॉर्मलाइजेशन किया जा सकता है। ऐसी संभावनाएं बढ़ती जा रही है, यानी कि ऐसी पूरी संभावना है कि नॉर्मलाइजेशन हो सकता है। और इस नॉर्मलाइजेशन का भी क्या प्रभाव पड़ेगा वो हम जानेंगे आज के वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात है परिणाम कब आएगा, तो परिणाम जल्द आने वाला है। आने वाले दो से तीन दिनों में यानी कि 20 मार्च तक प्री परीक्षा का परिणाम आने की पूरी संभावना है। वैसे तो ये भी कहा जा रहा है कि मार्च महीने के अंत तक इसका रिजल्ट जारी हो सकता है, लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में पूरी संभावना है कि प्री परीक्षा का रिजल्ट जारी होगा। इसके बाद अगर बात करें तो इसमें कुल पद है पाँच हज़ार तीन सौ छियानवे। पाँच हज़ार तीन सौ छियानवे कुल पद है ग्राम विकास अधिकारी परीक्षा में, जहां पर पंद्रह सौ पद बढ़ाए गए थे और कुल मिलाकर अब पद हो गए हैं पाँच हज़ार तीन सौ छियानवे। वहीं अगर बात करें तो इसके पंद्रह से बीस गुना विद्यार्थी पास किए जाएंगे, यानी कि पाँच हज़ार तीन सौ छियानवे के पंद्रह गुना विद्यार्थी तो पास किए जाना तय है, लेकिन बीस गुना विद्यार्थी भी पास किए जा सकते हैं बोर्ड के आधार पर उसकी सुविधा के अनुसार। अगर हम बात करें तो संभावना है पूरी पंद्रह गुना अभ्यर्थी पास होंगे और बीस गुना पास करने की भी संभावनाएं हैं। नॉर्मलाइजेशन इसमें हो सकता है क्योंकि चार शिफ्ट में पेपर हुआ था। अभी हमने बात की है कि चार शिफ्ट में पेपर हुआ था और इसमें नॉर्मलाइजेशन होने के पूरे चांस हैं और रिजल्ट आने में देरी हो रही है, तो इससे पूरी पूरी संभावनाएं बन जाती है कि नॉर्मलाइजेशन हो जाएगा। इसके अगर बाद में बात करें कि नॉर्मलाइजेशन का क्या प्रभाव पड़ेगा, तो तीन से चार अंक का परिवर्तन देखने को मिल सकता है। जैसा कि पटवार में देखा गया था कि कहीं पर जो है दस दस अंकों की वृद्धि हुई थी और कहीं पर पंद्रह नंबर की कमी हो गई थी, लेकिन उतना ज़्यादा परिवर्तन यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पर पेपर का लेवल वैसे भी हार्ड था और सब पेपर जो थे लेवल लगभग लगभग समान था, थोड़ा बहुत अंतर देखा गया था। तो इसके आधार पर किसी शिफ्ट के तीन से चार नंबर बढ़ सकते हैं। चार शिफ्ट में पेपर हुआ था तो किन्हीं भी दो जो दो शिफ्ट थी उनके नंबर बढ़ेंगे और बाकी जो शिफ्ट थी उनके नंबर सेम रहने के पूरे चांस है। तो यहाँ पर ज़्यादा प्रभाव नहीं देखने को मिलेगा और तीन से चार अंक का परिवर्तन देखने को मिल सकता है वीडियो प्री के रिजल्ट में।
अब हम बात करेंगे कि किस किस कैटेगरी में क्या क्या कट ऑफ रहने वाली है। वैसे अगर देखा जाए कि जब भी किसी भर्ती में दो पेपर होते हैं तो जो पहला पेपर होता है इसकी कट ऑफ कुछ कुछ कैटेगरी में सेम रहती है, यानी कि जनरल ओबीसी की कट ऑफ सेम रह सकती है, ईडब्ल्यूएस और एमबीसी कट की जो कट ऑफ है वो सेम रह सकती है और एससी एसटी कैटेगरी की कट ऑफ भी सेम रह सकती है। तो आज के वीडियो में जानेंगे कि क्या कट ऑफ रहने वाली है और लगभग यही कट ऑफ रहने की पूरी पूरी संभावना है। जो आज हम कट ऑफ बता रहे हैं वो पंद्रह गुना अभ्यर्थियों की है, लेकिन अगर 20 गुना अभ्यर्थी पास किए जाते हैं तो कट ऑफ काफ़ी कम रहने के पूरे चांस हैं। यानी कि 15 गुना जो अभ्यर्थी हैं इसमें अस्सी हज़ार अभ्यर्थी पास किए जाएंगे और 20 गुना अभ्यर्थियों में पास होने वालों की संख्या एक लाख दस हज़ार तक जा सकती है। तो अगर 20 गुना अभ्यर्थी पास किए जाते हैं, क्योंकि जो मेंस परीक्षा भी होनी है, तो 15 गुना अभ्यर्थी पास किए जाए या 20 गुना अभ्यर्थी पास किए जाए, ये बोर्ड पे जो है डिपेंड करता है। वैसे जो है ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थी पास किए जाने की संभावना है तो 20 गुना अभ्यर्थी भी पास किए जा सकते हैं। वैसे अगर पंद्रह गुना अभ्यर्थी पास किए जाते हैं तो भी अस्सी हज़ार प्लस विद्यार्थी पास होते हैं। तो इनकी क्या कट ऑफ रहेगी वो हम जान लेते हैं। तो वीडियो की जो कट ऑफ रहने वाली है ये है नॉन टीएसपी एरिया की। जनरल और ओबीसी से अगर आप संबंधित है और मेल कैटेगरी में अगर आप आते हैं तो आपके अगर बावन नंबर है तो आपका आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। वही अगर बात करें जनरल ओबीसी फीमेल कैटेगरी की तो 48 प्लस अगर आपके नंबर है तो आपका सिलेक्शन आसानी से हो जाएंगे वीडियो मेंस के लिए। ईडब्ल्यूएस और एमबीसी कैटेगरी में अगर आप मेल कैंडिडेट है तो 49 नंबर पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ईडब्ल्यूएस और एमबीसी अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं, आपके 45 नंबर आ रहे हैं, 45 नंबर भी अगर आपके आ रहे हैं तो आपका आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा मेंस एग्जाम के लिए। इसके बाद अगर हम बात करें नॉन टीएसपी एरिया में एससी और एसटी कैटेगरी, अगर मेल कैंडिडेट है तो 45 प्लस नंबर पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। एससी एसटी कैटेगरी में अगर आप फीमेल कैंडिडेट है तो 42 प्लस अगर आपके नंबर हैं वीडियो प्री में तो आपका मेंस में आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। बात करें टीएसपी की तो टीएसपी कैटेगरी मतलब टीएसपी एरिया में अगर जनरल ओबीसी में अगर आप मेल फीमेल है 40 प्लस अगर आपके नंबर है तो आपका आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि नॉन टीएसपी की जो कट ऑफ रहती है वो टीएसपी से काफ़ी ज़्यादा रहती है। एससी एसटी में अगर आपके 35 प्लस नंबर है टीएसपी एरिया में तो आपका आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। और यही कुछ कैटेगरी रहती है वहाँ पर। देखा जाए तो जनरल एससी एसटी यही कैटेगरी जो वहाँ पर टीएसपी एरिया में देखी जाती है। तो अगर आपके जनरल में 40 प्लस नंबर है टीएसपी एरिया में तो आपका आसानी से हो जाएगा। एससी एसटी अगर आप 35 प्लस नंबर है तो आपका आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये रही नॉन टीएसपी और टीएसपी एरिया की कट ऑफ और यही कट ऑफ लगभग रहने वाली है। बात करें परिणाम की तो परिणाम कल भी जारी हो सकता है, कल जारी होने की संभावना है, लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में इसका परिणाम जारी हो जाएगा। और जैसा कि कहा जा रहा है मार्च के अंत तक जारी होगा, फिर भी जो है पूरी संभावना है कि दो से तीन दिनों में इसका परिणाम जारी हो सकता है। वही मैं आपको बता दूं कि ये जो भर्ती है ये जल्द से जल्द कंप्लीट होगी।
अगर देखा जाए तो जैसा कि बताया गया है, मई और जून के महीने में इसकी परीक्षा हो सकती है। मई जून में जो है मेंस एग्जाम होंगे, मई में होने के चांस है, लेकिन जून तक जाते जाते इसके एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि जो मुख्य परीक्षा है वो मई जून में कंप्लीट हो जाएगी। और इसके एक महीने बाद यानी कि जुलाई के महीने के अंत तक या बात करें अगस्त के प्रारंभ तक इसका परिणाम भी जारी हो जाएगा। और जिस दिन परिणाम जारी हो जाएगा उसके दो से तीन दिन बाद ही जो है डीवी का शेड्यूल भी जारी कर दिया जाएगा। और इसके पूरे पूरे चांस है कि सितंबर महीने के अंत तक इसका डीवी भी कंप्लीट हो जाएगा। अगर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सितंबर महीने के अंत तक कंप्लीट हो जाता है तो ये भर्ती इस साल में कंप्लीट हो जाएगी। तो ये पूरी पूरी संभावना है कि 2022 के अंत तक वीडियो प्री यानी कि ग्राम विकास अधिकारी की जो भर्ती है वो कंप्लीट हो जाएगी और लगभग एक साल में ही इसकी भर्ती पूरी कंप्लीट हो जाएगी, इसके पूरे पूरे चांस है। तो आज के वीडियो में हमने जाना है कि परिणाम कब तक आएगा, क्या रहेगी कट ऑफ, कितने गुना विद्यार्थी पास किए जाएंगे और भर्ती पूरे होने की क्या-क्या संभावना है। तो अगर आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। साथ ही हमारे जो चैनल पे हैं पिछले कुछ दिनों में पटवारी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल रहा है इस पर भी वीडियो बनाए गए हैं और जहां पर कई विद्यार्थियों ने कमेंट भी किए हैं, यानी कि जो क्वेश्चन थे उनके, जो भी उनका डाउट था वो सब उन्होंने पूछा है और उन्हें उनके आंसर मिले हैं। और बहुत सारे अभ्यर्थी जो उस वीडियो को देखकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए गए थे, उनके वापस आने के बाद उन्होंने उस पर कमेंट किए हैं कि जो सेम प्रोसेस रही है, तो वे सभी विद्यार्थी, क्योंकि अभी भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कुछ दिनों का बाकी है, तो वे सभी अभ्यर्थी जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बाकी है वो पिछले तीन चार वीडियो को ज़रूर देखिएगा और वहाँ पर अगर आपको कोई भी ऑब्जेक्शन हो तो आप पूछ सकते हैं और उसे देखकर उसमें किस प्रकार सेट बनाने हैं वो सब बताया गया है, तो आप उसे देखकर एग्ज़ाम जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन देने ज़रूर जाइएगा, ठीक है। और कोई भी अगर आपका क्वेश्चन हो तो आप उस पर पूछ सकते हैं, उसका जवाब आपको मिल जाएगा। Thank you, जय हिंद, जय भारत।